तभी दोस्तों को एक बार पुने नमस्कार सुवागत अमित्रों एंटिवाइटिक जीके वाली सीरीच चल रही है उसे मारवाड की इतिहास की तरह भढ़ रहे हम लोग मेवाड की इतिहास कंप्लिट कर लिए आपके एंटिवाइटिक इस्ट्री के नाम से मेने पिलिष्ट बनाई विए वहाँ जाएं आप लोग और घंटे-घंटे क्लासों का हम 5-5 मिनिट में करके हम लोग समय की बचत कर रहे हैं रिवीजन का रिवीजन है समय की बचत है उन बच्चों के लिए बहुत ये कारगर सी धोंगी जो कहता है इसार हम जोब कर रहे हैं समय के आभाव म इजाए फाइल डाली हुई है राजवन से यहास के नाम से उस फाइल को निकल वालो उसी कि सलैड़े बना बनाके बैं आगे पड़ा रहा हूं एक साथ दिया है मैंने ठीक है बात करते है राव जोदा पीछे हम लोग राव जोदा की बात कर रहे हैं एक पुत्र राव सबसे बड़ा पुत्र है तुमें कोन राव भी का राव भी का सबसे बड़ा पुत्र है औला कि बड़ा पुत्र ठाएं जेश्ट्ठ बच्वी लेकिनों कि क्या हो गई मिर्त्वि तो रावविका का जनम हुआ ले राव जोदा के पत्नी नोरंग दे के गरब से हुआ और रावविका भड़ा है तो दो आधिकारिनत का भंता है च्थाल werd की मा का नाम यह चोटे भाई को मैं क्या बना रहा हूं उत्रादीकारी बना रहा हूं बुल पापा कोई बात नहीं अगर तेरे बेटे राव भीका में सामरत्य होगा तो एक बहुत बड़ा सामराज यह खड़ा कर देगा बस आपका आशिरवाद चाहिए पिता जी लेकिन आपकी लेकिन मुझे मिलने चाहिए यह भी तै हुआ और राव भी कहा यहां से निकल जाता है और उस इलाके में आपका जांगल परदेश है कौन सा परदेश है जांगल परदेश और जांगल परदेश में जाकर 1465 इस्वी में राठोड वंस की निव रखता है अता लगा कि यह मे 1488 इस्वी में आपका बीका निर नगर बसाया चब राठोड वंस की निव रखी गई तो उस समय ही इलाका जांगल परदेश ठा और बाद में बीका निर कस्वा बाद में बसा अगर दोनों उपशन में उत्तर क्या देना है जांगल परदेश देना है आपको बीका नेर नह ती तीन साल के लिए आप देखिए सातल देव है ज्यान सुनना सातल के कहानी आपको समजा रही है यह है यह साथल आप देख लिए आप देख लिए बड़ा मजा आएगाए आपको पर इतिहास आप सो सिंग वा गुरुजी क्या इतियास हमें पढ़ाया गया है देखे पिता का नाम राव जोदा यह हम पीछे से पढ़ क्या है और माता का नाम जासमदे यह हम पीछे से पढ़ क्या है छोटा था फिरवुत रदिकारी गोशित किया यह भी हम पीछे से पढ़ क्या है कुं अजमेर के सूबेदार कौन है मलुखा अजमेर के सूबेदार मलुखा मलुखा ने मेड़ता पर अटेक किया कहा के सूबेदार अजमेर के सुभेदार मन्लू खाने क्या किया मेड़ पर अटेक किया और इनके सैनापति कौन था खूडला तो इनके मलुखा और आपके अजमेर के सूबेदार के मद्द लड़ाई हुई यह तो आप जानते हो मित्रों लेकिन नहीं पैचान आपको मिलेगी कि युद्ध का नाम था कौसाना का युद्ध और ये कहां हुआ जोधपुर में एक मार्च 1492 को जैसे पता है आपको कि राइठान नए आकड़ों के लिए जाना जाता है विस्तिरी चर्चा के साथ जाना जाता है और वे आपके सामने कोसाना का युद्ध किनकिन के मद्द हुआ अजमेर के सुबेदार मलुखा और सैनापति गुड़ला खा के मद्द हुआ कब हुआ एक मार्च 1492 को हुआ कहां हुआ जोदपूर में हुआ और द्यानकड़ा कि यह आपके गुड़ला खा है क्या कहा गुड़ला खा इनका सैनापति होता था और गणगोर की आपके पूजा कर रही थी जोदपूर सहर में घुमाया गया तो जो कुवारी कन्याय है उन्होंने एक निरत्य किया शिद्रित मटका लिया और शिद्रित मटका लेके उसमें क्या रखा धीपक रखा और शिद्रित मटका लेके दीपक रखे एक निरत्य किया जिसे इतिहास में गुड़ला निरत्य कह और यही से आपका गुढला तयोहार और निरत्य प्रारंब होता है और आपके यहीं की कहने प्रारंब हुआँ और चैत्र किष्णा अश्ट्मी को निरत्य गौडला तयोहार, चैत्र कृष्णी अश्ट्मी के दिया रखाना, आप घोडला मत कर देना Counselor यह गौडला प्रियांक सब्साइब तरह तक हजएबई कमें नेया है कि अक्ट मैं के सब्सक्राइम है youngsters देखें omar 피부 की सब्सक्राइब नयेकón, सब्सक्राइब के बारे में अब बहुत अच्छा सवाल और दखेंए saya isma सब्सक्ते और देखें राजा बना इन बच्चे क्या करेंगे बच्चे यही करेंगे गुरुजी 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 तूजा इनका बेटा था क्योंकि सूजा इनके बाद में राजा बना तूजा इनका बेटा था क्योंकि सूजा इनके बाद में राजा बना एक तो आपको यह ध् दूदा जो आपके राठोड है क्यों राव दूदा जो राठोड है यह द्यान रखे आप लोग राव दूदा राठोड तो यह राव दूदा राठोड है यह आपके कहा के थे यह आप लोगों के राव जोदा की पत्नी राव जोदा की पत्नी आपके चांपा भाई के गरब सो पैदा हुआ था इनके गुर्ब से राव जोदा की पतनी चांपा भाई के गरव से राव सातल डेयु की जनब भाई तो आपके राव सोड़ी आपके राव दुदा की मा को नहीं को नहीं टमाई very important question Essentials के घरव से कोन हुआ रतंसिंग और रतंसिंग की आप कौन था राव जोदा यह सब बाते मित्र हो आपको आनी चाहिए सटैसन के लिए और ये ही आदार है आप लोगों का ये आप लोग यह पर अब NGO गांगा की बात करेंगे यह तो गांगा की हत्या करतों मालदयों की बात करेंगे सभी को राम राम साहब धन्यवाद टेलीग्राम को जरूर जोइन कर ले ना राम राम साहब धन्यवाद